वेलकम तू दे चाइनल अर्वी फंटासी सेवन इस तुडियो में हम बात करने वाले ओमंस अमेरिकन बास्केर बॉल लिग का जो कौर्टर सेमी फाइनल मैच कहला जाने वाला है नियॉयर्क सुमेंस वसेस वासिंग्टंग ओमंस की बीच में दोनों टीम की बीच में तीन करेंगी वह सेमी फाइनल के लिए क्वालिफाय कर लेंगी वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइनप में कोई अगर अनेक्सपेक्टर चेंजस होते हैं तो उसके लिए टेलिग्राम टैनल जॉइन कर लेना क्योंकि फाइनल टीम और फाइनल अपडेट आपको वही मिल ने विन के दो मैचेस विन के वासिंटेंग ने और कुछ ऐसे की प्लेयरे न्यूर्स की तरफ से जिनका आज के मैचेस में सेलेक्शन परसेंटर बहुत कम लेकिन हिट्ट्ट मैचेस के रेक और काफी अच्छे तो दो बड़े प्लेयर के बाद करेंगे जो कि न्यूर्स के से खेलने वाले एक तो सब्रीना लुशंस और ब्रियाना स्ट्यूवर्ड दोनों प्लेयर के क्रेडिट अगर आप आप देखेंगे तो क्रेडिट में बहुत ज्यादा डिफ्रेंस है और क्रेडिट उसी तो डेफिनेटली होने वाला है क्यूंकि आपर क्वाटर सेमी फाइ तो हर एक मैचस में सब्रीना लुशंस ने स्टीवर्ड से ज्यादा फंटासी फांड दे क्रेडिट उशू होने वाला है क्रेडिट से हो करना चाहते हो सब्रीना लुशंस का सेलेक्शन परसेंटेज थोड़ असा कम है आज कंप्यूट या पर ब्रियाना स्टूर सब्रीना सब्रीना लुशंस का पर्फॉर्मस हमेशा से बेश रहा है स्टीवर्ड के इस टीम के अगेस्ट जब भी आप यह मैचस के लिए पिछले चार मैचस का रेकोड आप उठा कर देख सकते हो इवन लास्ट मैचस में स्टीवर्ड ने काप ज़्यादा स्ट्रगल किया है और इ पोजिशन से बेंजन लेने और सेंटर पोजिशन से जंकिल जानोस आपको स्टार्टिंग लाइनप में देखने को मिलेंगी टीम के तरफ से जो इंपॉर्टम प्लेयर है वो है स्टीवर्ड सब्रीना लुशंस जो कि आपको शूटिंग से अच्छी पॉइंट दे सकते हैं उसके बाद बेंजन लेने एक ऐसी प्लेयर है जो अंडर्रेटर प्लेयर है अंडर्रेटर प्लेयर इसलिए भी क्योंकि आप पर इनका सेलेक्शन परसेंटेज बहुत कम है लेकिन इस प्लेयर का भी हमेश्या से अपने होम में पर्फॉर्मस बहुत अच्छा रहा है और अच्छी प्लेयर आपके लिए उसके बाद बेंडर्रेटर पर ध्यान रखना ग्रैंड लेक के लिए स्माओल लेक के लिए भी बेंडर्रसलोट मेरे इतनी अच्छी प्लेयर नहीं है क्योंकि सलेक्शन परसेंटेज वह से भी आप आप यहाप देखेंगे तो बहुत कम है और रिसेंटली मैचस में परफॉमस आया ने इवन इस टीम के अगेंस्ट भी उन्होंने परफॉमस के दिया ने लास्ट मैचस का स्कोरकार देखेंगे और लास्ट जो मैच न्यूर के लिए थी उसी टीम के अगेंस्ट के लिए थी जो आज का मैच आप पर इस टीम के अगें तो सबसे ज़्यादा पॉइंट इनके आये थे, उसके बाद बेंजन लेनी को भी देख लेना, इनका भी परफॉर्मस एक डिसेंट सा रहा है, जोंकिल जॉनस टाइम थोड़ा सा कम मिला, as compared to other player, लेकिन इनका भी परफॉर्मस आउस्टेंटिंग रहा है, तो टीम की तरफ से तो इनी तिनों प्लेयर को टाइम बेस्ट मिलाए, शुटिंग से अगर मरीना जॉनस का परफॉर्मस अच्छे रहा, तो इनको आच्छा पाया टाइम मिलेंगा, otherwise या पर फॉर्ण तर निके लिए most of the matches में सबसे ज्यादा टाइम खेल कर आईए, तो 6.5 क्रेडिट की प्ले से एरियल अटकिन, उसके बाद स्मॉल फारवर पॉजिशन से ब्रिकनी स्काइस, फावर फारवर या प्लेयर से बैक करें और बैक करने के बाद अभी भी आपर आउट ओप फॉर्म चड़ी, लेकिन प्लेयर बेस्ट है, कभी भी आपको ग्राइंग दे सकती है, उसके इनको आप वाईस कैप्टन ट्राइ कर सबते हो, लेकिन इनके परफॉर्मस ना करने के वज़े से जो इफेक्ट पड़ा है, वो पड़ा है, ब्रिटनी स्काइस के उपर, ब्रिटनी स्काइस कंट्यूनिशली आपने टिम के लिए परफॉर्मस देखर आ रहे है, नाताशा क करेडिट में तो मैं एरियल अटकिन से बेटर प्रिफरंस होंगा बेंजन लेनी जिनका आज का मैच होम में और उन्हें ने हमेशा से परफॉर्मस अच्छे रहे हैं यह माई नाइल इन एक डिफेंस हो प्लेयर है कभी है कभी आपको बहुत आच्छा परफॉर्मस देंगे औ लास्ट मैचेस का प्लेयर फरफॉर्मस जो इसी टीम के आगेंस्ट खेले गाया था जो आज के मैचेस में खेला जाने वाला है ब्रिटनीस का हमेशा से एक अच्छी प्लेयर रहे है और हमेशा से इन्होंने अच्छा परफॉर्मस देंगी नाताशा क्लाउड असिस से बेस्ट बैंच प्लेयर जुनको आपर अच्छा खासा टाइम मिलता है बेस्ट प्लेयर के अगर बात कुरू हॉफगिंस उसके बाद अगर किसी को ट्राइक करना है चातो तो वालकर कीमबव इगंबो और लिमेंग लिमेंग को लास्ट मैच में टाइम मिला लेकिन आज के म आचस में देखेंगे बाकी जो मेरी एक डेमूरी मिलन टीम है एक टीम में आपको बताऊंगा स्टीवर्ट के साथ जिनका सेलेक्शन परसंट बहुत ज़्याद है और एक टीम जो कि आपर मेरी फेवरेट टीम है और मेरी फाइनल टीम रहने वाले सबरीना लूसेंस के साथ क्योंकि इनके स्टार्स बहुत अच्छे इस टीम के अगेस भी और अपने होम कोर्ट में भी अगर यापर आपको स्टीवर्ट को लेना तो सिंपले आपको यापर ड्रॉप करना पड़ेंगा सबरीना लूसेंस तो उसके लिए आपर ब्रिटनी स्काइस मेरे टीम में रहें साबली अविलेबल है लेकिन खेलती नहीं है तो सिसाब से आपको स्टेपनी डोलसन को अप्शन्स आपके लिए काफी अच्छा है पॉइंट गार पोजिशन से नाताशा क्लाउड एक डिसेंट सिपीक आपके लिए रहेंगी शूटिंग और पोजिशन से आपर मैंने प्र के तरफ से स्टार्टर मेंने आप रहें बाकि अगर आपको चेंजस करना यह तो ब्रिटनी स्काइस की जगह पर अगर आप आप चाहूँ तो आपने टीम में वेंटर्स लूट को रख सकते हो उसके बाद आपने आपके टीम में आपर लीमिंग की जगह पर सिक्स फान यह आपको स्टार्टर देखनों को मिलेंगे बाकि सारी ब्रैंट प्लेर क्यूंकि इतनी बड़ी क्रिडिट वाले प्लेयर को अगर आपको लेना है तो आपको यह पर क्रिडिट शू फेस करना ही पड़ेंगा और जो स्टैट्स के अकॉर्डिंग जो मेरे टीम बनेंगी उ उसके बाद वालकर ली मेंग मुझे थोड़ा सा रिकमेंडेर कम करूंगा फाइप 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 क्रिडिट में अगर आपको किसी को प्रिफ्रेंस देना ही है तो थोड़ से एक क्रिडिट मैनेज करकर आप त्रॉंटों को आपने टीम में रख लीजे बागी आपर एक और चेंजिस कर सकते हो वो चेंजिस क्या है अगर आपको आपने टीम में डिलो डॉंग को रखना है जो कि आप पर आउट ओफ फाउंग चलते है लेकिन इंपोर्टन माचे अगर आपको लगता परफॉंग देंगी तो आप यापर आपने टीम में सिंप्ली एक चेंज और आपको जाना है या फिर आपको जाना है डिलो डॉंग और उसी के साथ साथ ली मेंग के कॉम्बिनिशन के साथ तो यह आपके उपर डिपेंडेंट है इस टिम में जो मेरी यस पे और पीपी रहेंगी लास्ट मैच में आपर मैंने बाना है था ब्रिटनी स्का इसको यस पी और पीपी बना है था सबरीना लेकिन पर मैंने इनको बनाए यस पी और पीपी बनाए या पर मैंने बिटनी स्का इसको थोड़ा सा सेफ केलना है तो यस पी पीपी रोटेर कर लेना अगर लाइन अप में कोई अनक्सपेट्टे चेंजेस हुए तो फाइनल टेम और फाइनल अपडेट के लिए टेलिग्राम जा साइनल टेक्ति है तो नाफिए तो लिक्षेर राइन शॉप्सरीचिए तो ये बनाए नए किति लूजा गन्दा भेशरण जानल टेक्ति अनक्यों है।